हेलो नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आजकल लोगों की लाइफ जो है बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो चुकी है और ज़्यादातर काम करने के लिए आजकल मशीन्स आ गई हैं, जैसे कपड़े धोने के लिए वॉशिंग मशीन। ऐसे ही दोस्तों टाइम बचाने के लिए बर्तन धोने के लिए भी आजकल डिश वॉशर्स मार्केट में आते हैं। तो अगर आप एक अच्छा सा डिश वॉशर खरीदने की सोच रहे हैं तो आप एक बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ India में मिलने वाले बेस्ट डिश वॉशर्स के बारे में। और दोस्तों, एक डिश वॉशर खरीदने से पहले आपको कौन-कौन से पॉइंट ध्यान में रखने होते हैं जिससे कि आप एक अच्छा सा डिश वॉशर अपने घर के लिए खरीद पाएं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि हमारी बहुत ज्यादा हेल्प होगी। तो दोस्तों, अगर बात करें उन पॉइंट्स की जो कि आपको हमेशा ध्यान में रखने होते हैं कोई भी डिश वॉशर खरीदने से पहले, तो दोस्तों पहला पॉइंट होता है साइज ऑफ डिश वॉशर, कि आपको कौन से साइज का डिश वॉशर खरीदना चाहिए। मार्केट में आपको जनरली तीन साइज के डिश वॉशर मिल जाएंगे, जिसमें आपको 8, 12 और 14 प्लेस की सेटिंग मिल जाएगी। दोस्तों, एक प्लेस की सेटिंग के अंदर आपको एक डिनर प्लेट, एक डेजर्ट प्लेट, एक ग्लास, एक सूप बोल, एक टी कप विद सॉसर, एक नाइफ और टू स्पून्स और फोक रखने की जगह मिल जाती है। अगर आपके घर में तीन से चार मेंबर हैं तो आपको एट प्लेस की सेटिंग वाला डिश वॉशर लेना चाहिए। पाँच से छह मेंबर हैं तो आपको बारह प्लेस की सेटिंग वाला डिश वॉशर लेना चाहिए। और अगर छह से ज्यादा मेंबर हैं तो दोस्तों आपको फोर्टीन प्लेस की सेटिंग वाला डिश वॉशर लेना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं यूटेंसिल्स यानी कि बर्तन की, कौन से बर्तन आपको डिश वॉशर के अंदर वॉश करने चाहिए और कौन से नहीं करने चाहिए। तो दोस्तों स्टील के, ग्लास के, सेरेमिक के और डिश वॉशर सेफ प्लास्टिक के जो बर्तन होते हैं, यूटेंसिल्स होते हैं, आप उनको डिश वॉशर के अंदर क्लीन कर सकते हैं। एल्यूमिनियम, आयरन, वुड और नॉन स्टिक बर्तनों को, यूटेंसिल्स को आपको इसके अंदर नहीं वॉश करना है, ना ही इनके अंदर रखना है। दोस्तों जो डिश वॉशर होता है वो 70 डिग्री सेल्सियस गर्म पानी स्प्रे करके आपके बर्तनों को क्लीन करता है, जिससे कि जो आपके बर्तनों के ऊपर 99.99% जर्म्स और बैक्टीरिया होते हैं वो हट जाते हैं। दोस्तों अगर बात करें वाटर कंजप्शन की कि जो आपका डिश वॉशर है वो कितना पानी कंज्यूम करता है, तो दोस्तों जनरली कोई भी डिश वॉशर आठ से दस लीटर पानी कंज्यूम करता है एक वॉश साइकिल में। और दोस्तों उसी पानी को वो बार बार रिसाइकल करता है, क्योंकि हर डिश वॉशर के अंदर आपको फिल्टर्स लगे मिलते हैं जो यूज्ड पानी को क्लीन करके वापस से आपके बर्तनों को वॉश करता है, जिससे कि पानी बचता है। दोस्तों बात करें इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की कि कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है एक डिश वॉशर, तो दोस्तों कोई भी डिश वॉशर अराउंड 0.8 किलोवाट से 1.2 किलोवाट पर वॉश साइकिल कंज्यूम करता है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि आपको हमेशा ध्यान रखने होते हैं कोई भी डिश वॉशर खरीदने से पहले। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बेस्ट डिश वॉशर। दोस्तों नंबर पाँच पे है मीडिया का डिश वॉशर। इसमें आपको 1930 वाट की मोटर मिलती है और दोस्तों ये एक 13 प्लेस सेटिंग के साथ आने वाला डिश वॉशर है। इसमें आपको सेवन वॉश प्रोग्राम मिलते हैं, जिसमें से एक सेल्फ क्लीनिंग प्रोग्राम है जो कि एक 50 मिनट का प्रोग्राम है, जिसमें ये डिश वॉशर अपने आप को खुद क्लीन कर लेता है। इसमें आपको पावर ऑफ मेमोरी फंक्शन देखने को मिलता है। मतलब दोस्तों अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं और उस समय लाइट चली जाती है तो जब लाइट वापस आएगी तो जहां से ये बंद हुआ था वहां से ये अपने आप स्टार्ट हो जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। इसमें आपको वॉशिंग के लिए दो स्प्रे आर्म्स मिलते हैं इसमें आपको एक चाइल्ड लॉक का फीचर देखने को मिलता है और दोस्तों ये कंज्यूम करता है 11 लीटर वाटर पर वॉश साइकिल। दोस्तों इसकी जो नॉइज़ लेवल है वो है 52 डेसिबल और इसके ऊपर मीडिया ब्रांड आपको देता है दो साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसके price की तो इसका जो price है वो है अराउंड बाईस हज़ार रुपये के आसपास। दोस्तों ये जो price मैं आपको बता रहा हूँ ये वीडियो बनाते समय के price है। हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो इनकी जो price है वो कम या ज़्यादा हो गई हो या फिर इन पे कोई sale या ऑफ़र चल गया हो। तो इसीलिए आज की वीडियो में जितने भी डिश वॉशर मैं आपको दिखाने वाला हूँ सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाके आप इनकी करंट प्राइसेस को चेक कर सकते हैं और खरीदना चाहें तो वहीं से खरीद भी सकते हैं। दोस्तों नंबर चार पे है हेफेल ब्रांड का Dishwasher. इसमें आपको 930 वाट की मोटर देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये Dishwasher काफ़ी एनर्जी एफिशिएंट Dishwasher है, कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। इसमें आपको 12 प्लेस सेटिंग मिलती है और इसमें आते हैं सिक्स वॉश प्रोग्राम। दोस्तों इसमें आपको एंटी फॉग टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, जिसमें क्या होता है कि आपने कई बार नोटिस किया होगा जो बर्तन होते हैं उनके ऊपर एक वाइट सी लेयर जम जाती है, वो इस Dishwasher में नहीं होगा। इसमें भी आपको पावर ऑफ मेमोरी फंक्शन मिलता है और इसमें आपको मिलते हैं four plus two spray arms. इसमें आपको चाइल्ड लॉक मिल जाता है और ये कंज्यूम करता है 11 लीटर वाटर पर वॉश साइकिल। इसके जो नॉइज लेवल है वो है 49 डेसिबल और इसके ऊपर आपको मिलती है एक साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसके price की तो इसका जो price है वो है अराउंड बत्तीस हजार रुपए के आसपास। दोस्तों नंबर तीन पे है voltas Beko dish washer. इसमें आपको 1300 वाट की मोटर मिलती है और इसमें आपको 8 प्लेस सेटिंग मिल जाती है। इसमें आपको 6 वॉश प्रोग्राम मिलते हैं और दोस्तों इसमें आपको एक इको मोड मिलता है जिसमें ये कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है और इसमें आपको एक 30 मिनट मोड भी देखने को मिल जाता है जिसमें ये क्विक वॉश करता है। इसमें आपको दो स्प्रे आर्म्स मिलते हैं और ये कंज्यूम करता है 8 लीटर वाटर पर वॉश साइकिल। इसके जो नॉइज लेवल है वो है 49 डेसिबल और इसके ऊपर आपको मिलती है दो साल की कंप्लीट वारंटी और पाँच साल की वारंटी इसकी मोटर पे। अगर बात करें इसके price की तो इसका जो price है वो है अराउंड पच्चीस हजार रुपए के आसपास। दोस्तों नंबर दो पे है आईएफबी का Dishwasher. इसमें आपको 2200 वाट की मोटर मिलती है और इसमें आपको मिलते हैं 12 प्लेस सेटिंग। इसमें आपको 8 वॉश प्रोग्राम मिल जाते हैं, क्विक वॉश मिल जाता है, चाइल्ड लॉक मिल जाता है और दोस्तों इसमें आपको कोल्ड वाटर वॉश का फीचर भी देखने को मिल जाता है जिसमें ये ठंडे पानी से आपके बर्तनों को वॉश करता है। इसमें आपको वाटर सॉफ्टनर मिल जाता है, तो अगर आपके घर पे हार्ड वाटर आता है तो दोस्तों ये Dishwasher उसको कन्वर्ट करके सॉफ्ट वाटर बना देता है। ये कंज्यूम करता है 9 लीटर वाटर पर वॉश साइकिल और इसके जो नॉइज लेवल है वो है 52 डेसिबल। इसके ऊपर आपको मिलती है दो साल की कंप्लीट वारंटी और अगर बात करें इसके price की तो इसका जो price है वो है अराउंड छत्तीस हजार रुपए के आसपास। दोस्तों नंबर एक पे है बॉश ब्रांड का Dishwasher. इसमें आपको 1020 वाट की मोटर मिलती है और दोस्तों ये आता है 13 प्लेस सेटिंग के साथ। इसमें आपको 6 वॉश प्रोग्राम मिलते हैं और इसमें आपको पावर ऑफ मेमोरी फंक्शन मिल जाता है। वॉशिंग के लिए इसमें आपको दो स्प्रे आर्म्स मिलते हैं, चाइल्ड लॉक मिलता है और दोस्तों ये कंज्यूम करता है 10 लीटर वाटर पर वॉश साइकिल। इसके जो नॉइज लेवल है वो है 52 डेसिबल और इसके ऊपर आपको मिलती है दो साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसके price की तो इसका जो price है वो है अराउंड चालीस हजार रुपए के आसपास। और दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की kitchen रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो में जितने भी डिश वॉशर मैंने आपको दिखाए हैं, सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो वहाँ पे जाके आप इनकी करंट प्राइसेस को चेक कर सकते हैं और इन पे कोई sale या ऑफर चल रहा हो तो उसको भी चेक कर सकते हैं। खरीदना चाहें तो वहीं से खरीद भी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।